Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे BECOSULES CAPSULES के बारे में। तो हम सीखने वाले हैं उसके BASIC USE के बारे में, फिर उसका DAILY DOSE वगैरह क्या होता है वो हम जानेंगे, फिर BECOSULES के कैप्सूल लेने से क्या SIDE EFFECTS वगैरह डेवलप हो सकते हैं, कौन से कॉन्ट्रा इंडिकेशन एंड वार्निंग्स रहेंगे, तो सभी के बारे में जानते हैं डिटेल में ये लेक्चर के अंदर। तो यहाँ पे टाइटल स्लाइड के अंदर जो आप देख रहे हैं कि BECOSULES के जो कैप्सूल्स होते हैं उनके अंदर जो कंपोजिशन हम देखें तो वो है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और साथ में है उसके अंदर Vitamin C। तो ये जो कैप्सूल्स है उसके BASIC USE के बारे में हम जानेंगे, साथों साथ उसको किस तरह से आपको यूज़ करना है, बेनिफिट्स वगैरह क्या होता है, सभी को जानते हैं डिटेल में ये लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अब आप PharmaRocks के ऐप ऊपर डिसीज एंड मेडिसिन रिलेटेड जो लेक्चर है वो एक्सेस कर पाओगे। वही लेक्चर्स के पीडीएफ एंड पीपीटीज भी आप अब वहीं पे एक्सेस कर पाओगे कि जो आपको अफोर्डेबल प्राइस के अंदर मिल जाएगा। तो सभी मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर, फिर अलग-अलग डिसीजेज और उनके ट्रीटमेंट के बारे में आप सीख पाएंगे PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अभी डाउनलोड करिए PharmaRocks और एक्सेस करिए ये कोर्स को। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी, तो चेक करिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर ये नंबर पे आप जो है वो व्हाट्सअप करके भी इंक्वायरी कर सकते हैं रिगार्डिंग द कोर्सेज। तो अब समझते हैं बेसिक कॉन्सेप्ट कि जो हमारे आज का लेक्चर का है वो है BECOSULES के कैप्सूल्स के बारे में। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं तो BECOSULES जो कैप्सूल्स है वो ऐसे क्लास के मेडिकेशंस हम कह सकते हैं कि जो मल्टीविटामिन एंड न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के कैटेगरी में इंक्लूड होते हैं कि बहुत सारे अलग-अलग क्लास के मेडिसिन्स होते हैं। तो उसके अंदर ये जो कैप्सूल्स है वो आएंगे मल्टीविटामिन्स एंड न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के अंदर, कि ये ऐसी दवाई है कि जो आपको अलग-अलग विटामिन्स आपको प्रोवाइड करता है और साथों साथ जो हमारी बॉडी को जो न्यूट्रिशन चाहिए, जो हमें पोषण चाहिए, तो वो देने का ये मेडिसिन काम करेगा। इसके मैन्युफैक्चरर्स के बारे में जाने तो फाइजर जो है उसके मैन्युफैक्चर है और ये एक American multinational pharmaceutical and biotechnological corporation है कि जो ये कैप्सूल्स के मेन मैन्युफैक्चर है। और जो उसका brand name है कि, अ, मेडिसिन इसके अंदर है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है और Vitamin C है, बट फाइजर ये कंपनी बना रही है इसलिए इसका जो ये brand name है वो है BECOSULES। तो ये नाम से बहुत ही फेमस है ये मेडिकेशन। तो जानते हैं आगे उसके बारे में अब डिटेल में।
तो सबसे पहले उसका कंटेंट हम जानते हैं, तो यहाँ पे आप उसका पैकिंग जो है वो देख रहे हैं, तो उसके ऊपर सबसे जो कवर होता है उसके ऊपर आप देख पाओगे कि B complex fort with vitamin C capsules, साथ ही जो है वो हिंदी में भी उसका नाम जो है वो लिखा हुआ होता है कि बीकोसूल्स कैप्सूल जो है यहाँ पे लिखा है। एंड मैन्युफैक्चर का ये लोगो है कि फाइज़र लिमिटेड कि जो उसका मैन्युफैक्चरिंग है और मार्केटिंग करती है इंडिया के अंदर। और जो कैप्सूल्स रहते हैं कि हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स रहते हैं कि ये जो यहाँ पे और डायग्राम के अंदर भी ये कैप्सूल आपको यहाँ पे दिखाई गई है, तो ऐसे कैप्सूल जो है उसका हम कंटेंट देखें तो उसके अंदर अलग अलग जो विटामिन्स का यहाँ पे कंटेंट आप देख पाओगे कि थायमिन है, रिबोफ्लेविन है, पायरिडॉक्सिन, विटामिन बी ट्वेल्व है, निएसिनामाइड है, कैल्शियम पेंटोथेनेट है, फॉलिक एसिड है, बायोटिन है एंड एस्कॉर्बिक एसिड। सामने सभी जो इंग्रेडिएंट है उसके क्वांटिटी भी यहाँ पे दी गई है। साथ ही यहाँ पे डायरेक्शन जो लिखी हुई है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डोजेस की वन कैप्सूल डेली और as a directed by the physician. तो ये कैप्सूल जो है वो दिन में एक ही बार आपको लेनी होती है और उसका जो टाइम है वो आप अपने तौर पे फिक्स कर सकते हैं कि आप सुबह को आप लेते हैं या फिर रात को। बट जो एक टैबलेट जिस टाइम पे आप लेते हैं तो दूसरी टैबलेट के बीच में मिनिमम ट्वेंटी फोर आवर्स का जो है वो टाइम लिमिट होनी चाहिए कि डे वन जो है वो डे वन को समझो कि आप मॉर्निंग में दस बजे जो है वो टैबलेट लेते हैं तो सेम डे टू को भी आप सेम टाइम पे ही टैबलेट लेने की कोशिश करें कि जिससे प्रॉपर दो डोज के बीच में ट्वेंटी फोर आवर्स का जो है वो प्रॉपर गैप जो है वो बन सके, कि जिससे ये मेडिकेशंस के प्रॉपर आपको बेनिफिट्स भी मिले और ना ही कोई ऐसा SIDE EFFECTS डेवलप हो। तो थायमिन मोनोनाइट्रेट जो है उसके अंदर तो वो है यहाँ पे 10 मिलीग्राम जितना कि जिसको हम विटामिन बी वन कहते हैं। तो जो हम मल्टीविटामिन की जो बात करते हैं तो ये मल्टीविटामिन कैटेगरी में इसलिए कि ये थायमिन है कि 10 मिलीग्राम के अंदर कि जिसको हम कहते हैं विटामिन बी वन कहते हैं। फिर जो सेकंड इंग्रेडिएंट है रिबोफ्लेविन कि जो 10 मिलीग्राम के अंदर है तो उसको हम विटामिन बी टू कहते हैं। फिर जो थर्ड इंग्रेडिएंट है पायरिडॉक्सिन कि जिसको हम विटामिन बी सिक्स कहते हैं। और फिर बी थ्री उसके अंदर है निएसिनामाइड हंड्रेड मिलीग्राम के अंदर। फिर विटामिन बी फाइव की जिसको कैल्शियम पेंटोथेनेट हम कहते हैं तो वो पचास मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में इसके अंदर अवेलेबल है। बी सिक्स की जो पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड जो कहा जाता है कि वो सिर्फ तीन मिलीग्राम जितना उसके अंदर ऐड है कि जितनी जो डेली रिक्वायरमेंट होती है विटामिन्स की उसके अकॉर्डिंग टू यहाँ पे कंपोजिशंस बनता है। विटामिन B7 की जो बायोटिन कहते हैं तो वो 100 माइक्रोग्राम ऐड किया हुआ है। विटामिन B9 हम देखें तो फॉलिक एसिड 1.5 मिलीग्राम है और B12 जो देखें कि जिसको हम कहते हैं साइनोकोबालामिन, तो वो ऐड किया हुआ है 15 माइक्रोग्राम। तो ये आप देखो, ये सभी जो विटामिन्स की जो B1 की जो आप सीरीज़ देख रहे हैं कि जिसके कारण ये टैबलेट कही जाती है, ये जो कैप्सूल्स है वो मल्टीविटामिन टाइप के मेडिकेशंस कही जाती है। अब बी कॉम्प्लेक्स तो है पूरा कि यहाँ पे देखो बी कॉम्प्लेक्स जो है वो कंप्लीट हुआ है, बट साथ ही में ये टैबलेट की खासियत ये है कि इसके अंदर Vitamin C भी ऐड किया हुआ है कि जिसको हम कहते हैं एस्कॉर्बिक एसिड, तो वो ऐड किया हुआ है 150 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ के अंदर। तो इस तरह से ये vitamin B plus vitamin C दोनों का कॉम्बिनेशन वाला ये कैप्सूल जो है वो बनता है। तो आप सभी इंग्रेडिएंट्स के रोल जानते हैं कि ये सभी इंग्रेडिएंट उसके अंदर क्यों ऐड किए गए हैं और उनके रोल क्या है। तो विटामिन B1 जो उसके अंदर ऐड है तो वो हेल्प करता है जो अलग-अलग जो हमारे बॉडी के न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं तो उनके प्रोडक्शन में हेल्प करता है। तो ह्यूमन एनाटॉमी के अंदर आप सीखो नर्वस सिस्टम कि जो हमारा चेता तंत्र है कि जिससे हमारे बॉडी को अलग-अलग सेंसेशंस मिलते हैं और साथ ही हम अलग-अलग जो मोटर मूवमेंट करते हैं तो वो रिस्पॉन्सिबल है due to the neuron cell कि जिसको नर्व सेल्स भी कहते हैं हम। तो उनके प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए ज़रूरी होता है ये न्यूरोट्रांसमीटर्स का रिलीज़ होना। तो ये न्यूरोट्रांसमीटर्स के प्रोडक्शन में ये हेल्प करता है विटामिन B1। और साथ ही साथ जो हार्ट के जो फंक्शंस होते हैं ये दोनों में ये जो विटामिन B1 help करता है कि जो ये कैप्सूल के अंदर ऐड किया हुआ है। सेकंड हम देखें तो विटामिन B2 उसके अंदर ऐड है कि विटामिन B2 क्या करता है, एनर्जी प्रोड्यूस करता है हमारी बॉडी के अंदर। और कैसे प्रोड्यूस करेगा तो ब्रेकडाउन करेगा कार्बोहाइड्रेट्स का, कि जो भी हम कुछ खाना खाते हैं उसमें से जो कार्बोहाइड्रेट्स मिलता है, प्रोटीन मिलता है, फैट मिलता है, तो ये सभी के ब्रेकडाउन करके उनमें से एनर्जी प्रोड्यूस करवाने में ये विटामिन B2 help करता है। फिर विटामिन B2 की जिसको रिबोफ्लेविन कहते हैं वो रेड ब्लड सेल के अंदर भी इन्वॉल्व होता है कि आरबीसी का जब प्रोडक्शन होता है तो उसके अंदर भी ये B2 का रोल है और हेल्प करता है transportation of oxygen to the cell, कि इस हमारे सेल के जो रिक्वायरमेंट होती है ऑक्सीजन, तो ये ऑक्सीजन का जो ट्रांसपोर्टेशन करने में भी ये हेल्प करता है B2।
फिर हम बी थ्री का रोल देखें तो बी थ्री जो ये कैप्सूल के अंदर ऐड है तो वो क्या करता है, मेंटेन करता है हेल्दी स्किन एंड नर्व्स को। कि अगर समझो कि स्किन रिलेटेड कोई प्रॉब्लम्स हो रहे हैं तो उस वक्त स्किन की हेल्दीनेस बनाई रखेगा ये कैप्सूल। साथों साथ जो न्यूरॉन्स की हेल्दीनेस के लिए ज़रूरी है और जो को एंजाइम्स होते हैं हमारी बॉडी के अंदर, उनके एक्टिवेशन के लिए भी विटामिन बी थ्री का होना ज़रूरी है। तो ये विटामिन बी ऐड किया हुआ है। फिर बी फाइव हम देखें तो वो काफ़ी ज़रूरी है कि जो अलग अलग जो एंजाइम्स के जो सिंथेसिस होती है हमारी बॉडी के अंदर, कि जो कार्बोहाइड्रेट, लिपिड एंड प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म के लिए ज़रूरी है। कि जब हम खाना खाते हैं तो उसमें से हमें पता है कि कुछ प्रोटीन भी मिलता है हमें, लिपिड मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है, तो उनका मेटाबॉलिज्म करने के लिए जो एंजाइम्स की ज़रूरत होती है वो एंजाइम के सिंथेसिस के लिए बी फाइव का होना ज़रूरी होता है। तो अगर समझो कि आपके डाइट के अंदर ऐसा आप ले रहे हैं कि जिससे विटामिन बी फाइव आपको प्रॉपर नहीं मिल रहा, तो उस वक्त ये कैप्सूल जो है वो आपकी वो डेफिशिएंसी को पूरा करता है। फिर बी सिक्स हम देखें तो वो भी ज़रूरी है to maintain the health of nerves, skin and red blood cell, कि आरबीसी जो है हमारे न्यूरॉन, स्किन वगैरह के लिए काफ़ी ज़रूरी है। फिर बी सिक्स की जो दूसरे हम देखें तो प्रिवेंट भी करता है और साथों साथ ट्रीट करता है नर्व डिसऑर्डर्स, कि हमारे नर्वस सिस्टम रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स होता है जैसे कि पेरिफेरल न्यूरोपैथी, तो पेरिफेरल न्यूरोपैथी जैसे जो न्यूरॉन्स रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स होते हैं उनको ठीक करने में ये विटामिन बी सिक्स का होना ज़रूरी है। तो वो प्रिवेंट भी करता है, ट्रीट भी करता है। तो ये विटामिन बी सिक्स भी बीकोसूल्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा। फिर बी ट्वेल्व की हम बात करें तो साइनोकोबालामाइन जिसको हम कहते हैं, तो हेल्प करता है हमारे ब्लड सेल के प्रोडक्शन के लिए, कि जो हमारे बॉडी के अंदर जो अलग अलग ब्लड सेल्स है, कि आरबीसी की हम बात करते हैं कि रेड ब्लड सेल होते हैं, वाइट ब्लड सेल होते हैं, प्लेटलेट्स होते हैं, तो हमारे ब्लड सेल का जो प्रोडक्शन बोन मैरो के अंदर होता है उनके प्रोडक्शन के अंदर भी ये कैप्सूल हेल्प करेगी। तो बी कॉम्प्लेक्स का रोल तो आपने समझ लिया। अब बात करते हैं Vitamin C कि ये कैप्सूल्स के अंदर Vitamin C भी है। तो Vitamin C का जो हम रोल देखें तो हमारे बॉडी के अंदर एक स्ट्रक्चरल प्रोटीन है जिसका नाम है कोलेजन। तो ये कोलेजन प्रोटीन के फॉर्मेशन के लिए Vitamin C का हमारी बॉडी के अंदर होना काफ़ी ज़रूरी है। तो ये डेफिशिएंसी को भी पूरा कर देगी ये कैप्सूल कि जिस because इसके अंदर 150 मिलीग्राम जितना Vitamin C जो है वो ऐड किया हुआ है। फिर बॉन्ड टिश्यू के फॉर्मेशन के लिए Vitamin C ज़रूरी है, आयरन एंड हीमोग्लोबिन के मेटाबॉलिज्म के लिए, ट्रिप्टोफेन मेटाबॉलिज्म के लिए, टायरोसिन, फॉलिक एसिड मेटाबॉलिज्म की जो अलग अलग एमिनो एसिड्स और विटामिन्स के जो मेटाबॉलिज्म से उसके लिए भी Vitamin C का होना ज़रूरी है।
फिर जो पेप्टाइड्स हार्मोन होते हैं उनके सिंथेसिस में ये Vitamin C हेल्प करता है। कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हार्मोन के सिंथेसिस में हेल्प करता है। एस्कॉर्बिक एसिड एक स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट के तौर पे काम करता है कि जो आपकी स्किन को हेल्दी रखने में भी हेल्प करता है और साथ ही साथ ये एनहांस करवाता है इम्यूनोग्लोबुलिन और एंटीबॉडीज़ के फॉर्मेशन का, कि जो हमें प्रोवाइड करते हैं इम्यूनिटी, कि जो हमारे बॉडी के जो इम्यून सेल्स जो हम कहते हैं तो ये इम्यूनिटी प्रोवाइड करता है हमें, प्रिवेंटिव एक्शंस देता है कैटरेक्ट के सामने, प्रिवेंटिव एक्शंस है क्रोनिक डिसीजेस के सामने, और कि ऐसे डिसीजेस की जो बार बार हो जाती है कि जिसको हम क्रोनिक डिसीजेस कहते हैं तो उसके प्रिवेंशन में भी ज़रूरी है। और Vitamin C जो है वो रिड्यूस करता है कैंसर का रिस्क रिड्यूस करता है, एंटीऑक्सीडेंट है, cataract and coronary heart disease को भी प्रिवेंट करवाता है। तो ये सभी बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं कि जब आप ये BECOSULES के कैप्सूल लेते हैं, because इसके अंदर Vitamin C जो है वो ऐड किया हुआ है। अब समझते हैं कि समझे कि विटामिन बी वन ऐड नहीं है, बी वन की डेफिशिएंसी है तो क्या होता है कि बी वन की डेफिशिएंसी से हमें पता है कि बेरी बेरी नाम का जो है वो डिसीज़ होता है। फिर और जब हम ऐसे खाना खाते हैं कि जो पॉलिश किए हुए थे तो उसके अंदर से ये विटामिन बी वन जो है वो निकल जाता है। तो पॉलिश किए हुए समझो कि आप राइस यूज़ कर रहे हैं, पॉलिश किए हुए आप वीट यूज़ कर रहे हैं, और गेहूं भी आप ऐसे खा रहे हैं कि जो काफ़ी पॉलिश किए हुए, तो जो उसके ऊपरी परत के अंदर जो विटामिन बी वन होता है थायमिन, वो निकल जाता है और वो विटामिन बी वन आपको ना मिले तो क्या होता है कि राइस आप ऐसे खाते हैं, गेहूं ऐसे खाते हैं कि जो काफ़ी पॉलिश किए हुए तो विटामिन बी वन की डेफिशिएंसी होगी कि जिसको थायमिन कहते हैं, कि जिससे बेरी बेरी जिस नाम का रोग होता है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक पर हम देखिए तो एनोरेक्सिया कि खाना खाने का मन नहीं होता, डिक्रीज हो जाता है स्टमक एसिड का प्रोडक्शन, सेंट्रल नर्वस देख नर्वस सिस्टम के ऊपर उसकी SIDE EFFECTS देखे या फिर प्रॉब्लम्स देखे कि बी वन की डेफिशिएंसी है तो आपको फटीग जैसा फील होता है, थकान महसूस होती है, मेंटल डिसऑर्डर्स होते हैं, साथों साथ पेरिफेरल न्यूरिटीज जैसे प्रॉब्लम्स होते हैं। तो ये बात है डेफिशिएंसी की। अगर आपके बॉडी के अंदर बी वन की कमी है तो ये प्रॉब्लम हो गए। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पर हम देखें तो कार्डियक फेलियर हो सकता है। तो उसका जो सॉल्यूशन है कि सो अगर आपके बॉडी के अंदर विटामिन बी वन की कमी है तो ये BECOSULES के कैप्सूल जो है वो आपके बॉडी के अंदर रही बी वन की डेफिशिएंसी या फिर उसकी कमी को जो है वो पूरी करेगा।
फिर सेकंड हम देखें तो जो बी टू है, तो बी टू के कारण क्या होता है, वाउंड एग्रेवेशन जैसा होता है, प्रॉपर हीलिंग नहीं होता। फिर आपके जो माउथ के जो कॉर्नर्स होते हैं, कि जो लिप्स के जो कॉर्नर्स जो हम कहते हैं, वहाँ पे आपको क्रैक्स देखने को मिलता है कि जिसको हम चिलोसिस जैसा कहते हैं, तो वो एक प्रॉब्लम होता है बी टू की डेफिशिएंसी के कारण। फिर ग्लोसाइटिस होता है कि जिसके अंदर आपकी जो जो टंग होती है वहाँ पे स्वेलिंग देखने को मिलती है, सूजन देखने को मिलती है, जिसको हम कहते हैं इन्फ्लेमेशन ऑफ टंग। आइज़ के अंदर इरिटेशन होता है, सेबोरिक डर्मेटाइटिस मतलब कि स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम होता है, स्किन डिसीज जैसा होता है। तो बी टू की जिसको हम रिबोफ्लेविन कहते हैं, तो रिबोफ्लेविन के डेफिशिएंसी के कारण ये सब प्रॉब्लम्स होते हैं। तो उसको भी ठीक करने के लिए आप ये बीकोसूल्स के जो कैप्सूल है वो रेगुलर ले सकते हैं कि जिससे ये डेफिशिएंसी आपकी बॉडी से कम कम पूरी हो जाएगी और आप जो है वो प्रॉपर रिलीफ फील करेंगे कि after taking this medication. B three की बात करें तो उसके कारण क्या होता है कि पेलेग्रा होता है कि जिसके अंदर स्केली डर्मेटाइटिस देखने को मिलता है कि आपके अंदर जो है वो स्किन डिसीज ऐसी होती है कि जिसके अंदर स्किन के जो लेयर्स के ऊपर काफ़ी ड्राइनेस देखने को मिलती है, उस टाइप की स्किन डिसीजेस डेवलप होती है। फिर फोटोसेंसिटिविटी का जो प्रॉब्लम होते हैं और सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है वो काफ़ी वीक हो जाती है, एनोरेक्सिया होता है, मतलब कि लॉस ऑफ एपेटाइट, कि खाना खाने का मन नहीं होता। फिर देखो तो इनडाइजेशन जैसा प्रॉब्लम होता है। सेंट्रल नर्वस नर्वस सिस्टम पर हम देखें तो न्यूराइटिस होता है, कन्फ्यूज़न, स्किज़ोफ्रेनिया। तो ये कमी भी आप पूरी कर सकते हैं by taking this BECOSULES capsule के बी थ्री की डेफिशिएंसी है तो वो डेफिशिएंसी को क्योर करने के लिए आप ये कैप्सूल यूज़ कर सकते हैं। फिर बी फाइव का हम देखें तो उसकी डेफिशिएंसी से होने वाले प्रॉब्लम बहुत रेयर है, बट उसके कारण आपको कई बार थकान महसूस होती है कि जिसको हम कहते हैं फटीग। कि इंग्लिश में जो वर्ड है फटीग, जिसको वीकनेस भी कहा जाता है, कई बार थकान जैसा भी कहा जाता है कि आपको थकान फील होती है काफ़ी। और फिर इंसोमनिया जैसा होता है कि रात को लेट नाइट तक आपको नींद नहीं आती, डिप्रेशन जैसा फील करते हैं, इरिटेबिलिटी होती है, वॉमिटिंग, स्टमक पेन। फिर ये एक SIDE EFFECTS डेवलप होती है या फिर सिम्टम कहे हम कि बी फाइव की डेफिशिएंसी के, कि बर्निंग फीट सिंड्रोम जिसको कहा जाता है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की इन्फेक्शंस हो सकते हैं। तो इसका भी सॉल्यूशन है सेम ये कैप्सूल्स। फिर बी सिक्स की हम बात करें तो जिसको हम कहते हैं पायरिडॉक्सिन।
तो पायरिडॉक्सिन जो है बी सिक्स, तो उसकी डेफिशिएंसी के कारण आपको माइक्रोसाइटिक एनीमिया हो सकता है कि जिसके अंदर खून की कमी होती है। फिर इलेक्ट्रोएंसोग्राफिक एबनॉर्मलिटीज़ आपको देखने को मिलती है और स्केलिंग ऑन द लिप्स कि जो हम चिलोसिस जो कहते हैं या फिर डर्मेटाइटिस विथ चिलोसिस कि स्किन डिसीज आपको होगी और साथों साथ जो आपके लिप्स के कॉर्नर होते हैं, माउथ के कॉर्नर होते हैं, वहाँ पे क्रैक्स देखने को मिलती है। ग्लोसाइटिस का प्रॉब्लम कि जो अभी मैंने समझाया कि स्वॉलन टंग कि आपकी जो जीभ है वहाँ पे सूजन देखने को मिलेगी, डिप्रेशन, कन्फ्यूज़न, इम्यून सिस्टम के जो फंक्शन है वो काफ़ी वीक हो जाएगा, मतलब कि आपकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है कि जब बी सिक्स की कमी होती है। तो ये सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए ये विटामिन बी सिक्स जो है ये कैप्सूल्स के अंदर ऐड किया हो कि जो लेने से आपके प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो गए। बी ट्वेल्व के कारण हमें पता है कि एनीमिया होता है और दूसरे हम देखें तो constipation, diarrhoea, loss of appetite, gas, nerve related problem भी होते हैं कि जिसके अंदर हम देखें तो पेशेंट्स जो है वो नंबनेस जैसा फील करते हैं, टिंगलिंग जैसा फील करते हैं और फिर विज़न लॉस भी कई बार हो जाती है, उसकी बहुत डेफिशिएंसी है तो मेंटल प्रॉब्लम्स भी होते हैं, मेमोरी लॉस जैसा। तो ये कैप्सूल्स आपके ये सभी कमी को पूरी करता है। फिर विटामिन बी सी सी की जो हम डेफिशिएंसी देखें तो उसके कारण जो है वो स्कर्वी नाम का रोग होता है कि जिसके अंदर जो आपके दांत के जो मसूड़े होते हैं वो काफ़ी वीक हो जाते हैं और स्पॉन्जी हो जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि आपके जो टीथ है, आपके जो दांत है वो कई बार हिलने लगते हैं वहाँ पे और लॉस ऑफ टीथ जैसा भी प्रॉब्लम होता है। सॉरनेस हो जाती है गम्स के अंदर की, जो मसूड़ों के अंदर सॉरनेस जैसा फील होता है, माउथ अल्सर जैसे होते हैं, ऐसे प्रॉब्लम होते हैं। काफ़ी ड्राई आपके हेयर हो जाते हैं, कर्ल कर्ली टाइप के और ड्राई हो जाएंगे और वहाँ से वो ब्रेक भी हो सकता है, मतलब कि हेयर फॉल का प्रॉब्लम होता है कि अगर आपको Vitamin C की कमी है तो। अगर समझो कि आपको ये प्रॉब्लम होते हैं तो उसके सॉल्यूशन के लिए आप Vitamin C के कैप्सूल्स वगैरह या फिर टैबलेट्स लेते हैं, बट BECOSULES लेने से फ़ायदा ये होगा कि Vitamin C तो आपको मिलेगा ही, पर साथ में जो दूसरे बी कॉम्प्लेक्स सपोर्टिव विटामिन से वो भी आपको मिल जाएंगे। तो गम्स जो है वो काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं। फिर anaemia, swollen joints, fragile blood vessel और डिक्रीज इम्यूनो कॉम्प्लिटेंस, मतलब कि आपकी इम्यूनिटी भी कम हो जाती है कि जब Vitamin C की डेफिशिएंसी होती है। इसलिए आप देखो कि इम्यूनिटी एनहांस करने के लिए भी Vitamin C यूज़ होता था। ब्लड वेसल्स फ्रेजाइल हो जाना, मतलब कि आसानी से टूट जाए, ब्लड वेसल ब्रेक हो जाए, थोड़ा भी प्रेशर बढ़े तो भी ब्लड वेसल का ब्रेकडाउन हो जाना, ऐसे प्रॉब्लम हो सकते हैं Vitamin C की डेफिशिएंसी के कारण। फिर हैमरेज हो सकता है, हार्मोनल फंक्शंस जो है वो चेंज हो सकते हैं एड्रिनल कॉर्टेक्स के, ऑस्टियोपोरोसिस जैसा प्रॉब्लम होता है। तो और ये सब जो है वो प्रॉब्लम होते हैं। साथों साथ और जो इम्पेयरमेंट हो जाता है कोलेजन जो प्रोटीन है उसके सिंथेसिस का, एंड एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी भी आपको देता है Vitamin C की, जो एस्कॉर्बिक एसिड के तौर पे ये कैप्सूल्स के अंदर ऐड है। तो अगर ये डेफिशिएंसीज रिलेटेड सिम्टम है तो तुरंत ये मेडिकेशंस लेना स्टार्ट करना चाहिए कि जिससे ये जो प्रॉब्लम्स जो है वो आपके क्योर हो जाए। तो अब समझते हुए BECOSULES कैप्सूल्स के हम BASIC USE जाने तो जो अभी हमने डेफिशिएंसीज देखा तो ये सभी डेफिशिएंसीज को तो पूरा करता ही है, बट साथों साथ ये क्या करेगा, बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी को पूरा करेगा। फिर एक सप्लीमेंट बनता है after recover from any disease and disorder और बॉडी इन्फेक्शन। क्या आपको कोई ऐसा इन्फेक्शन हुआ था बॉडी के अंदर, काफ़ी लंबे समय तक कोई ऐसी बीमारी चली थी या फिर कोई ऐसा डिसऑर्डर था, तो उसके बाद क्या होता है कि बॉडी के अंदर काफ़ी वीकनेस आ जाती है, आप थकान का अनुभव करते हैं, तो उस वक्त ये कैप्सूल जो है वो आपको बी कॉम्प्लेक्स के साथ साथ Vitamin C भी प्रोवाइड करेंगे कि जो एक सप्लीमेंट के तौर पे काम करेगा कि फिर से आपको जो है वो हेल्दी फील करने में हेल्प करेगा। फिर प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन के दौरान भी ये यूज़ कर सकते हैं कि अगर आपको बी कॉम्प्लेक्स के साथ साथ Vitamin C की भी डेफिशिएंसी है। फिर जो माउथ अल्सर्स जो होते हैं उसके लिए तो ये सबसे बेस्ट मेडिकेशन जो है वो कही जाती है कि बीकोसूल्स के जो कैप्सूल्स है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं कि जब आपको ये माउथ अल्सर्स वगैरह फॉर्म होता है। फिर जिन लोगों को ये प्रॉब्लम होता है कि लॉस ऑफ एपेटाइट, कि जितना भी अच्छा खाना आपके सामने हो पर आपको खाना खाने का मन नहीं होता, because अभी हमने जो देखा कि विटामिन बी टू है, बी फाइव है, बी थ्री है वगैरह के डेफिशिएंसी से ये प्रॉब्लम होते हैं, एनोरेक्सिया जैसे, तो ये कमी को पूरा कर देता है ये कैप्सूल्स की जो ट्रीट करेगा आपका एनोरेक्सिया। फिर जो न्यूरॉन रिलेटेड डिसऑर्डर्स होते हैं जैसे कि नमनेस होना, पेरिफेरल न्यूरोपैथी, ये सभी को ट्रीट करने के लिए ये कैप्सूल्स यूज़ की जाते हैं। फिर जो माल न्यूट्रिशंस का प्रॉब्लम होता है, बॉडी के अंदर वीकनेस होती है, बॉडी फटीग मतलब कि थकान, कि थोड़ा सा भी काम करने से आपको थकान जैसा फील होता है तो भी प्रॉब्लम होगा। फिर आपकी स्किन को इम्प्रूव करने में हेल्प करेगा, हेयर को इम्प्रूव करने में, because जो हेयर फॉल जैसा होता है तो भी हेयर फॉल होते हैं आपके बार बार, उसमें भी ये कैप्सूल्स हेल्प करेगा। आपकी स्किन को इम्प्रूव करने में हेल्प करेगा, मेटाबॉलिज्म बढ़ाएगा हमारी बॉडी का, कि जिससे हमारा खाना जो हम खाते हैं तो उसके बाद डाइजेशन तो होता है बट अच्छे से मेटाबॉलिज्म होगा तो हमारी बॉडी को प्रॉपर एनर्जी मिलेगी और जो नर्वस सिस्टम जो है हमारी बॉडी की उसके प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए भी ये कैप्सूल्स जो है वो आपको हेल्प करेंगे।
तो आगे जो अब हम सीखेंगे वो है कि बीकोसूल्स कैप्सूल्स के DAILY DOSE के बारे में हम जानेंगे कि DAILY DOSE उसका क्या रहेगा। तो यूजुअली जो है वो आपको एक कैप्सूल लेनी होती है पर डे, कि दिन में एक ही कैप्सूल लेना जो है वो इनफ रहेगा कि जिससे आपकी जो डेफिशिएंसीज है न्यूट्रिशनल रिलेटेड, कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी है या फिर Vitamin C की डेफिशिएंसी है या फिर ये सभी विटामिन्स के डेफिशिएंसी है, तो वो जो है वो क्योर हो जाएगा। So take only one capsules daily. तो साथ ही उसके अंदर ध्यान ये रखना है कि आप कैप्सूल जो है वो ये एक कैप्सूल ले रहे हैं तो ये लिए आपने एक कैप्सूल, तो सेकंड कैप्सूल जब आप लेते हैं तो ये दोनों कैप्सूल्स के बीच में जो ये जो टाइम लिमिट का जो गैप होना चाहिए वो रहना चाहिए एटलीस्ट ट्वेंटी फोर आवर। कि ये पहला कैप्सूल लिया आपने बीकोसूल का, ये सेकंड कैप्सूल्स लिया, तो ये दोनों के बीच में एटलीस्ट ट्वेंटी फोर आवर का जो डिफरेंस जो है वो होना चाहिए। कि ये समझो कि आप दिन में मॉर्निंग में दस बजे लेते हैं तो सेम दूसरा कैप्सूल दूसरे दिन जो है वो आप दस बजे ही लीजिए कि जिससे एटलीस्ट ट्वेंटी फोर आवर्स का जो है वो गैप हो सके ये कैप्सूल्स के बीच में, कि जिससे उसके प्रॉपर इफेक्ट जो है वो आपकी बॉडी को मिले। और खाना खाने के बाद या फिर प्रॉपर ब्रेकफास्ट के बाद आप ले सकते हो। और ज़रूरी एक कंडीशन ये है कि आपको ओवरडोज नहीं करना है, कि don't make the overdose. कि कई बार लोग क्या करते हैं कि ये कैप्सूल्स के बारे में जानने के बाद कि इनके अंदर बॉडी के अंदर कमी है या फिर कोई भी ऐसे सिम्टम्स है ये कैप्सूल्स के यूज़ के रिलेटेड, तो तुरंत लेना स्टार्ट करते हैं और एक्सेसिव डोज में ले लेते हैं कि दिन में एक ही कैप्सूल लेनी होती है कि जिसके जगह वो दिन में तीन कैप्सूल खा लेते हैं, चार कैप्सूल खा लेते हैं, कि ऐसा सोचेंगे कि वो जल्दी से ठीक हो जाएंगे, बट ऐसा नहीं होता। एक्सेसिव डोज में लेने से जो है वो SIDE EFFECTS होती है। तो एक्सेसिव सेल्फ मेडिकेशंस नहीं करनी है आपको बीकोसूल्स कैप्सूल्स के अंदर भी, because उसके आगे हम जानेंगे साइड इफ़ेक्ट। तो साइड इफ़ेक्ट से पहले उसके प्राइस के बारे में हम जान ले तो कि जो आज जो हमारा ये लेक्चर पब्लिश हो रहा है कि थर्टी फर्स्ट जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी वन, तो उसके अकॉर्डिंग टू ये जो कैप्सूल्स का जो प्राइस है वो है forty five rupees of twenty capsules. कि जब ये उसका आप स्ट्रिप परचेस करोगे ट्वेंटी कैप्सूल वाला, तो उसकी जो प्राइस आपको पड़ेगी वो रहेगी फोर्टी फाइव रुपीज़। तो किसी भी फार्मेसी पर से आप जो है उसको परचेस कर सकेंगे इजीली। ये ऑनलाइन भी मिल जाएगी एज वेल एज ऑफलाइन भी फार्मेसी स्टोर्स पे जो है वो आपको मिल जाएगी। और ये ओटीसी मेडिकेशंस कही जाएगी, ओवर द काउंटर, बिना प्रिस्क्रिप्शन जो है वो आप इसको ओवर द काउंटर परचेस कर सकेंगे।
अब जानते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट कि अगर कोई पर्सन उसका SIDE EFFECTS कब होगी उसको, कि जब उसका वो ओवरडोज करता है, कि एक्यूट टॉक्सिसिटीज़ हो सकती है कि अगर आप उसका ओवरडोज करते कि उसका पहला सिम्टम डेवलप होगा वो है स्किन रैशेज, कि SIDE EFFECTS के तौर पे आपको आपकी बॉडी के ऊपर ऐसे रैशेस डेवलप होना स्टार्ट हो जाएंगे कि अगर आप जो है उसको ओवरडोज के अंदर यूज़ करते हैं या फिर आपको ये मेडिकेशंस के किसी भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी है कि बी कॉम्प्लेक्स या फिर सी में से किसी भी विटामिन की आपको एलर्जी हो जाती है तो उसके कारण रैशेस डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगा एज अ साइड इफ़ेक्ट। दूसरा हम देखें तो एक्सेसिव यूरिनेशन का प्रॉब्लम हो सकता है, कुछ लोगों को डायरिया हो जाता है, मतलब कि दस्त हो जाते हैं, फिर बार बार पेशाब करने जाना, यूरिनेशन के लिए जाना, ये साइड इफेक्ट डेवलप होती है कि अगर आप उसका मिसयूज़ करते हैं और ओवरडोज के अंदर यूज़ करते हैं ये कैप्सूल्स को। स्लीपलेसनेस भी तभी होती है कि जब आप उसका ओवरडोज में यूज़ करते हैं कि ये जो पर्सन है वो रात को दो बजकर पंद्रह मिनट हुए हैं, या आप यहाँ पे क्लॉक के अंदर देख सकते हैं, फिर भी वो जाग रहा है because उसको नींद नहीं आ रही है as a side effect, because excessive use कर लिया है ये कैप्सूल का। बीटर टेस्ट आपको फील होगा माउथ के अंदर कई बार, कुछ लोगों को नोजिया वॉमिटिंग हो जाती है as a side effect and stomach upset के साथ साथ गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के अंदर डायरिया की, जिसको हम दस्त कहते हैं, वो भी हो सकते हैं एज अ साइड इफेक्ट। अब समझना जरूरी है उसके वार्निंग्स एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस, मतलब कि कौन से कंडीशन में यूज़ नहीं करनी चाहिए कि अगर आपको ये बीकोसूल्स के कैप्सूल्स लेने के बाद कोई भी ऐसी एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होती है तो तुरंत लेना बंद कर दे। जैसे कि ये हमने देखा अभी कि स्किन के ऊपर रैशेस हो रहे हैं तो तुरंत ये कैप्सूल्स को लेना जो है वो बंद कर दे, because आपको जो है वो इसके किसी भी इंग्रेडिएंट की एलर्जी हो सकती है, वो एलर्जी के कारण आपको ये एलर्जिक सिम्टम्स देखने को मिलते हैं आपकी बॉडी के ऊपर। फिर आपने जो है वो कोई सर्जरी प्लान की है तो उससे दो या तीन वीक पहले जो है वो आप ये मेडिकेशंस को लेना बंद कर दें। कि सपोज़ आपने जो है वो तीस अगस्त को अपना प्लानिंग है सर्जरी का, तो उससे दो वीक पहले या फिर तीन वीक पहले ये मेडिकेशंस को लेना बंद कर दे। कि अगस्त के लास्ट वीक में समझे कि आपको ये सर्जरी है तो सेकंड या थर्ड वीक के अंदर आप जो है वो उसको लेना जो है वो बंद कर दे या फिर पहले वीक से ही बंद कर दे, because at least fourteen days से ट्वेंटी वन डेज के पहले ही आपको ये मेडिकेशंस लेना बंद कर देना चाहिए कि अगर आपने कोई सर्जरी या फिर कोई ऑपरेशन आपका प्लान हुआ है।
फिर आपकी बॉडी के अंदर कोई भी ऐसे SIDE EFFECTS डेवलप हो रहे हैं तो भी लेना बंद कर दीजिए कि कोई भी सीरियस साइड इफ़ेक्ट हो रही है बीकोसूल्स के कैप्सूल्स लेने के बाद तो तुरंत आपके फार्मासिस्ट या फिर डॉक्टर को कांटेक्ट कर रहे कि अगर आपको अनकंफर्टेबल फील होता है ये मेडिकेशंस को लेने के बाद, कि जिससे आगे कोई ऐसे SIDE EFFECTS जो है वो हम अवॉइड कर सके। तो ये था हमारा special VIDEO LECTURE about the BECOSULES capsule के, जिसके अंदर हमने प्रॉपर डिटेल में उसके बारे में सीखा। तो PHARMAROCKS के जो लेक्चर्स होते हैं उसके पीडीएफ एंड पीपीटीज आप PHARMAROCKS के ऐप ऊपर एक्सेस कर पाओगे कि जहाँ पे आप study material, test series and VIDEO LECTURE access कर पाओगे। क्वेरीज वगैरह हो तो ये नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं कोर्स ज्वाइनिंग्स के लिए। तो ऐप डाउनलोड कर पाओगे आप गूगल प्ले स्टोर पर से कि अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर पे भी डाउनलोड कर पाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दी है, तो ज़रूर से चेक करिए app PHARMAROCKS Android application on Google Play, Apple iPhone app on App Store. Good luck and all the best.